जहां हेलिकॉप्टर से नहीं पहुँच पाए हर्दा धामी वहां पैदल पहुँचे मनीश सिसोदिया आम आदमी का नेता आम आदमी के बीच कहीं देखा है ऐसा उप मुख्य मंत्री जो जनता के बीच घूम कर जनता से मिले कहीं देखा है ऐसा उपु मुख्य मंत्री जो पहार के दूरस दिलाकों के लोगों का दर्द सुनने के लिए खुद पहार चड़े ऐसे गजब के उपु मुख्य मंत्री तो सिर्फ मनीश सिसोधिया जी है जी हाँ मनीश जी ने उत्रखंड के लोगों की पीला को समझने के लिए वहां तक का सफर तै किया जहां तक धामी और हरी श्रावत जी आज तक सड़क नहीं बना पाए मनीश जी ने पाल के ऐसे दूरस दिलाकों की तरफ कूच किया जहां आज तक भाजपा कॉंग्रेस के नेता हेलिकॉप्टर और चौपरों से जानी की भी हिम्मत नहीं जुटा पाए आपको बता दे कि दिल्ली के उपमुके मंत्री मनीश सिसोधिया जी उत्रखंड दौरे पर है मनीश जी ने टीरी विदानसवा शेत्र के गौराडी और कुठा गाउं समेत कई दूरस इलाकों और पहार के अतिदुर्गम ग्रामीन शेत्रों में जाकर जनता के डर्द को जानने और समझने की कोशिश की ताकि उत्रखंड में हम आदमी पार्टी की सरकार बनने पर दूरस इलाकों में रहने वाले उत्रखंडियों की समस्याओं को प्रात्मिक्ता से निप्टा जा सके अभी तक हमने देखा था बाजबा कॉंग्रेस के नेता एर कंडिशन ओफिस से सिर्फ कागजी कारवाई का ही फर्जी आदेश देते आये हैं जबकि जनता के नेता को मनीश जी और करनल साहब की तरह जनता के बीच होना चाहिए पहार में लोग किन किन कठनाईयों का सामना कर रहे हैं ये देखना चाहिए पर आच्टर्य होता है ऐसे नेताओं पर बाजबा कॉंग्रेस जैसे घडिया पार्टियों पर जो जनता के वोटों पर तो अपना दिगार जमाते हैं पर समस्याओं के निप्टारे के समय ये बाजपा कॉंग्रेस जैसे राजनीतिक दल कहीं बिल में घुज जाते हैं मतलब साफ है बाजपा कॉंग्रेस ने राजनीति की मगर सिर्फ की अफसरवाद राजनीती जबकि आम आद्मी पार्टी अपसरवाद की राजनीती से कोसों दूर है आम आद्मी पार्टी का विश्वास काम करने में है उत्राखंड के गाउं में बसने वाले उत्राखंडियों को हाई टेक करने में है आम आत्मी पार्टी का विश्वास आम जनता का उत्थान करने में है, पहाड के लोगों की समस्याओं का निवारन करने में है, आम आत्मी पार्टी का विश्वास आम आत्मी की समस्या को निप्टाने में है, इसलिए आम आत्मी पार्टी और आम आत्मी की सरकार बनानी के को और एक मौका कोठियाल को